नमस्कार, द Express न्यूज़ में आपका स्वागत है। अफगानिस्तान में हुकूमत पर कब्जा करने के बाद तालिबान में सरकार गठन को लेकर पसोपेश जारी है। तालिबान के प्रवक्ता ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने शनिवार को बताया कि नई सरकार के गठन को फिलहाल अगले सप्ताह के लिए स्थगित कर दिया गया है। उम्मीद की जा रही थी कि तालिबान शनिवार को काबुल में नई सरकार के गठन की घोषणा करेगा, जिसका नेतृत्व संगठन के सह संस्थापक मुल्ला अब्दुल गनी बरादर कर सकते हैं। तालिबान ने 15 अगस्त को काबुल पर काबिज होने के बाद दूसरी बार काबुल में नई सरकार के गठन की घोषणा स्थगित की है। सरकार गठन को लेकर विभिन्न समूहों के साथ बातचीत के लिए तालिबान द्वारा गठित समिति के सदस्य खलील हक्कानी ने कहा कि काबुल में दुनिया को स्वीकार्य समावेशी सरकार बनाने के तालिबान के वादे के कारण देर हो रही है। उन्होंने कहा कि तालिबान अपनी अकेले की सरकार बना सकता है, लेकिन अब वो ऐसा प्रशासन बनाने पर ध्यान केंद्रित कर रहा है जिसमें सभी दलों, समूहों और समाज के वर्गों का उचित प्रतिनिधित्व हो। उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री और जमीयत इस्लामी अफगानिस्तान के प्रमुख गुलबुद्दीन हिकमतयार और तालिबान के समर्थक समर्थन देने वाले पूर्व राष्ट्रपति अशरफ गनी के भाई को तालिबान सरकार में प्रतिनिधित्व दिया जाएगा। अन्य हितधारकों के साथ भी वार्ता जारी है ताकि सरकार गठन के लिए उनका समर्थन मांगा जा सके। इस बीच पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई के प्रमुख जनरल फैज़ अहमद औचक यात्रा पर शनिवार को काबुल पहुँचे। हालाँकि अब तक स्पष्ट नहीं है कि जनरल फैज़ हमीद ने शनिवार को तालिबान नेतृत्व से क्या बातचीत की, लेकिन पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी का तालिबान पर काफ़ी प्रभाव माना जाता है। तालिबानी नेतृत्व का मुख्यालय पाकिस्तान में था और अक्सर कहा जाता है कि उसके पाक एजेंसी आईएसआई से सीधे संबंध हैं। हालाँकि पाकिस्तान तालिबान को सैन्य सहायता देने से लगातार इनकार करता रहा है। तालिबान सरकार गठन की कवायद को लेकर लगातार पाकिस्तान के भी संपर्क में है। तालिबान प्रवक्ता सुहेल शाहीन ने बताया कि तालिबान के राजनीतिक कार्यालय के उपनिदेशक शेर मोहम्मद अब्बास स्टैनिकजई ने पुनर्निर्माण और अन्य मुद्दों पर कतर में एक राजदूत से वार्ता की है। काबुल एयरपोर्ट से घरेलू उड़ानें अफगानिस्तान के काबुल एयरपोर्ट से शुक्रवार से उड़ानें शुरू हो गई हैं। अफगानिस्तान में कतर के राजदूत ने इस बात की पुष्टि की। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक अफगानिस्तान में कतर के राजदूत ने कहा कि तकनीकी टीम काबुल हवाई अड्डे को फिर से खोलने में सक्षम रही और घरेलू उड़ानें फिर से शुरू हो गई हैं। राजदूत ने कहा कि अफगानिस्तान में अधिकारियों के सहयोग से हवाई अड्डे के रनवे की मरम्मत की गई है। चैनल ने कहा कि काबुल से मज़ार शरीफ और कंधार शहरों के लिए दो शहरी उड़ानें संचालित की गई हैं।
घरेलू उड़ानें होंगी। उधर भारत के विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला ने शुक्रवार को कहा कि भारत और अमेरिका अफगानिस्तान में पाकिस्तान के कदमों पर करीबी नज़र रख रहे हैं। उन्होंने कहा कि भारत की तालिबान के साथ सीमित बातचीत चल रही है। अफगानिस्तान के नए शासकों ने संदेश दिया है कि वे भारत की चिंताओं को दूर करने के लिए व्यावहारिक दृष्टिकोण अपनाएँगे। विदेश सचिव ने वाशिंगटन की अपनी तीन दिवसीय यात्रा समाप्त होने पर भारतीय पत्रकारों के एक समूह से कहा कि जाहिर तौर पर हमारी तरफ तरफ से भी करीब से नजर रख रहे हैं हम लोग भी, और हमें बारीकी से पाकिस्तान के कदमों पर भी नजर रखनी होगी। कहा कि अफगानिस्तान में इस प्रकार के हालात बनते हैं, इस संदर्भ में अमेरिका इंतजार करो और देखो की रणनीति अपनाएगा। भारत को भी यही नीति अपनानी है। उन्होंने कहा कि इसका ये मतलब नहीं कि आप कुछ नहीं करो, इसका मतलब है कि आपको करना होगा। ज़मीन पर हालात बहुत नाजुक हैं और आपको देखना होगा कि ये कैसे बदलते हैं। आपको ये भी देखना होगा कि सार्वजनिक रूप से दिए गए आश्वासनों पर वाकई में अमल हुआ अथवा नहीं और चीज़ें किस प्रकार से काम कर रही हैं। उधर पंजशीर प्रांत, अफगानिस्तान के पंजशीर प्रांत में अब भी तालिबान के कब्जे से ये प्रांत दूर है। इस बीच पंजशीर में तालिबान की बढ़त की खबर जब आई तो उत्साही तालिबानी लड़ाकों ने हवा में गोलियां चलाईं। खबरों के मुताबिक इसमें सत्रह लोगों की मौत हो गई है।